नमस्कार आप सभी का, साहिबान कदरदान मेहरबान। आज हम आपके बीच में जो सीयूईटी के नए बच्चे हैं, यानी 2024 का जो यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद का सपना देख रहे हैं, उनके लिए बहुत शानदार वीडियो है। आपको इस वीडियो में एडमिशन से लेकर के कट ऑफ से लेकर के काउंसलिंग तक, और जब आप यूनिवर्सिटी में एंट्री करेंगे ना तब तक की अपडेट मैं दे दे रहा हूँ। Abhinav dwivedi allahabad University के इस प्लेटफॉर्म पे आपका हृदय की गहराइयों से स्वागत है। सबसे पहले अगर आप एक नए छात्र हैं और allahabad University का सपना देख रहे हैं तो हमारे Telegram channel allahabad University express से आप जुड़ जाइए। इसके साथ साथ हमारे इंस्टाग्राम का पेज है allahabad University एक्सप्रेस का, उसका लिंक, सारी लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में पिंड की है, आप यहां से जुड़ जाइए। सारी अपडेट मैं आपको दूंगा, कट ऑफ से लेकर काउंसलिंग तक आपको कहीं भी नहीं परेशान होना है। हम बात करते हैं सीयूईटी के एंट्रेंस की। सीयूईटी 2024 में जो बच्चे हैं, यानी कि, अ, 2024 में जो यूजी कोर्स के बच्चे हैं, यानी BA, BSc, Bcom, BA LLB, BFA, BPA, BVoc, BA in media study, जो भी हैं 15, 16, 17 कोर्स, इन बच्चों का जो एंट्रेंस है वो अभी एनटीए करवा रही है कंडक्ट, ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों मोड में। तो एनटीए के एंट्रेंस के बाद फिर देखिए allahabad University ने नोटिफिकेशन जारी की है। अगर आप allahabad University के लिए आना चाहते हैं, allahabad University के लिए अगर आप आना चाहते हैं तो allahabad University की अभी सूचना आई थी कि 10 मई से, अब वीडियो को ध्यान से देखिएगा, 10 मई से रजिस्ट्रेशन चालू है, मतलब चालू हो जाएंगे, ये जान लीजिए। वो बच्चे जो CUET UG के एंट्रेंस के फॉर्म में allahabad University का ऑप्शन नहीं चुने थे, वो बच्चे भी अब अपना ऑप्शन में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। मान लीजिए कि आपने CUET UG भरा है, आपने बीएचयू सेलेक्ट किया, डीयू सेलेक्ट किया है, अब खुदा ना खास्ता वहाँ एडमिशन ना होगा तो कहाँ जाएंगे भैया? कम से कम कहीं तो आपको जगह मिलनी चाहिए। allahabad University का दिल बहुत बड़ा है, जो कहीं जगह नहीं पाता वो allahabad University में जगह पाता है। तो आप लोग जब प्लेटफॉर्म खुलेगा तब आप रजिस्ट्रेशन कर दीजिएगा। बहुत सारे बच्चे ये पूछ रहे हैं जिन्होंने एनटीए के फॉर्म में, CUET UG के फॉर्म में allahabad University का ऑप्शन सेलेक्ट किया था, क्या उन भी बच्चों को रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा? तो अभी यूनिवर्सिटी से सूचना कोई नहीं है। आप अभी पहले एंट्रेंस दीजिए, एंट्रेंस के बाद फिर आपका रजिस्ट्रेशन जब होगा तब मैं आपको यहाँ से सूचित करूंगा। तो अभी वही बच्चे परेशान हो जिन्होंने ऑप्शन नहीं सेलेक्ट किया था। अगर आपने ऑप्शन सेलेक्ट किया था तो आपको परेशान नहीं होना है। इसके साथ साथ मान लीजिए कि आपका 15 मई तक एंट्रेंस होगा, 15 मई तक आपका एंट्रेंस होगा, तो देखिए पिछली बार यूनिवर्सिटी ने एडमिशन प्रोसेस में बहुत लेट कर दिया था। जब आपका एंट्रेंस हो जाएगा तब आपका रिजल्ट जब आने वाला होगा तो 10 मई से उसको पोर्टल को यूनिवर्सिटी चालू कर देगी। 10 मई से पोर्टल चालू हो जाएगा।
दस मई से जब पोर्टल चालू, जब सूचना यहाँ से दी जाएगी, जो बच्चे allahabad University में अपना एडमिशन करवाने के इच्छुक हैं, यानी काउंसलिंग करवाने के इच्छुक हैं, एडमिशन अलग बात होती है, काउंसलिंग अलग बात होती है। जो बच्चे allahabad University में काउंसलिंग का हिस्सा बनना चाहते हैं, जिन्होंने CUET UG के फॉर्म में allahabad University का ऑप्शन सेलेक्ट किया था, या बाद में जो यूनिवर्सिटी का जो रजिस्ट्रेशन का पोर्टल आया था, जिन्होंने CUET का फॉर्म भरा था, वे बच्चे अब रजिस्ट्रेशन करना स्टार्ट करें। तो जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया है उनके लिए दिक्कत नहीं है, तो आप लोग रजिस्ट्रेशन करेंगे। ये आपको मैं बताऊंगा तभी आपको करना है, यानी ऑफिशियल साइट से आप देख लीजिए, ऐसा नहीं है कि सर्वो सर्वा मैं ही हूं, लेकिन ये है। तो सबसे पहले प्रोसेस आपका होगा रिजल्ट के, मतलब आपके एंट्रेंस जब आप देंगे, एंट्रेंस के बाद फिर आपका प्रोसेस होगा, जब आप एंट्रेंस दे देंगे इसके बाद आपका प्रोसेस यहां पर होगा रजिस्ट्रेशन का। रजिस्ट्रेशन आप करेंगे काउंसलिंग के लिए, काउंसलिंग का हिस्सा बनने के लिए, उसमें आपका मार्किंग क्या है, सारी चीजें क्या है। तो ये रजिस्ट्रेशन आपका होगा 10 मई से तो स्टार्ट है, ये मई में आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। इसके बाद जैसे ही आपके एनटीए का रिजल्ट आएगा तो रिजल्ट में आप अपने नंबर को काउंट करेंगे। ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैंने आपको पहले इस चैनल पे वीडियो में बताई है कि allahabad University में जनरल टेस्ट लैंग्वेज सबके लिए कंपलसरी है, लेकिन डोमेन सब्जेक्ट का अलग अलग क्राइटेरिया, जैसे Bcom का कट ऑफ साढ़े छः सौ नंबर पे बनेगा, बीए का कट ऑफ साढ़े आठ सौ नंबर पे बनेगा, बीएलएलबी का कट ऑफ साढ़े छः सौ में बनेगा, बीएससी मैथ और बीएससी बायो का कट ऑफ साढ़े आठ सौ नंबर में बनेगा, क्योंकि यहाँ पे दो डोमेन है, जहां पे एक डोमेन है उसका कट ऑफ साढ़े छः सौ में, जहां पे दो डोमेन सब्जेक्ट है उसका कट ऑफ साढ़े आठ सौ में बनेगा। तो इसके बाद आप यहाँ रजिस्ट्रेशन करेंगे, रजिस्ट्रेशन के बाद फिर यूनिवर्सिटी का कट ऑफ जारी होगा। बाबू कट ऑफ जब जारी होगा तो पहले से ही प्रिडिक्ट कर दूंगा, कट ऑफ जब जारी होगा फिर आप अगर कट ऑफ के अंडर में आएंगे अपना नंबर जोड़ने के बाद, तब आपकी फिर काउंसलिंग होगी। ये पूरा प्रोसेस यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद का बहुत आसान प्रोसेस है यार। मैं बोल रहा हूं ना कि अगर आप यहां से जुड़े रहेंगे तो आपको कहीं भटकना ही नहीं है। अभिनव भैया हैं तो चिंता नहीं करने का है, ये बात आप जान लीजिए कि आपको कहीं भी नहीं भटकना है भैया। आप लोग जो भी कमेंट बॉक्स में लिंक पिन उसको आप फॉलो करिए। ये पूरा प्रोसेस यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद का है। इसके बाद अगले वीडियो में हम बताएंगे कि यूनिवर्सिटी के क्या क्या क्राइटेरिया, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कि कट ऑफ कैसे बनता है यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद में। आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा। ये सिंपल सा प्रोसेस है। सबसे पहले यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद में अगर आप CUET UG का एंट्रेंस का फॉर्म भरे हैं, BA, BSc, Bcom, BLLB जो भी है, 2024 में अगर आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रेशन का फॉर्म आएगा फिर से, यानी कि एनटीए का जब आप परीक्षा देंगे फिर रजिस्ट्रेशन का फॉर्म आएगा, आप उसको फॉर्म को फिल करेंगे, फिर आपका रिजल्ट आएगा। रिजल्ट के बाद आप कट ऑफ में अपने नंबर को ऐड करेंगे, फिर विश्वविद्यालय कट ऑफ जारी करता है। कट ऑफ जारी करने के बाद अगर आप उसके अंदर एलिजिबल होंगे, कट ऑफ एक बार नहीं कई राउंड में कट ऑफ आता है, उसके हिसाब से जब आप एलिजिबल होंगे तब आप ऑनलाइन अपने घर से बैठे बैठे विश्वविद्यालय के लिए काउंसलिंग करवाएंगे। तो फिर आपका काउंसलिंग होगा, आपका सब्जेक्ट अलॉट होगा, फिर आपका एडमिशन होगा, आपका फीस सबमिट होगा। तो परेशान नहीं होना है, जुड़े रहिए Abhinav dwivedi allahabad University के साथ और अलाहाबाद यूनिवर्सिटी एक्सप्रेस के साथ। कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर आप कमेंट करिएगा। Thank you.